आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं आज का हमारा क्या क्वेश्चन है। तो आज का हमारा क्वेश्चन है कि dash fertilization take place in land animals such as insect, bird, dog, cat, cattles and human beings. Basically हमसे ये पूछा है कि कौन सा ऐसा फर्टिलाइजेशन होता है, जैसे कि हमें पता है फर्टिलाइजेशन दो तरह के होते हैं, एक एक्सटर्नल और एक इंटरनल। तो जो लैंड एनिमल्स होते हैं जैसे कि इंसेक्ट हुआ, birds हुआ, डॉग हुए, कैट हुए, कैटल हुए, ह्यूमन बींग हुए, उनके अंदर कौन से तरह का फर्टिलाइजेशन होता है हमें बेसिकली ये बताना है। तो फ्रेंड्स मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि फर्टिलाइजेशन जो है, जैसे कि मैंने अभी बोला, दो तरह के होते हैं, एक एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन और एक होता है इंटरनल फर्टिलाइजेशन। ठीक है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन तो वो होता है जो फीमेल बॉडी के अंदर होता है, मतलब कि it take place under the या फिर in the female body. Whereas अगर हम एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन की बात करें तो वो आउटसाइड होता है फीमेल बॉडी के, या फिर हम कह सकते हैं कि फीमेल बॉडी के अंदर नहीं होता है। तो अगर फीमेल बॉडी के अंदर नहीं होगा तो कहाँ पे होगा, फॉर एग्जांपल वाटर के अंदर होता है, जैसे फ्रॉक्स वगैरह होते हैं वो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन करते हैं। ठीक है, अब हम बेसिकली अगर बात करें कि बर्ड, डॉग, कैट, कैटल, इन सब का तो छोड़िए, अगर हम यहाँ पे जो एक ऑप्शन दिया है ह्यूमन बींग की बात करें तो ऑब्वियसली ह्यूमन बींग के अंदर तो इंटर, इंटरनल फर्टिलाइजेशन ही होता है। ठीक है, तो इंसेक्ट, बर्ड, डॉग, कैट ये भी क्या है, मैमल्स हैं, तो इसके अंदर भी क्या हो रहा है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होगा। तो हमारा जो क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर क्या होगा, बी, इंटरनल फर्टिलाइजेशन। तो हमारा क्वेश्चन का आंसर है कि इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, अ, इन लैंड एनिमल्स जैसे birds, dog, cat, cattle, human being etcetera.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।